दिल में कोई भी व्यर्थवात नहीं रखना इसके लिए अपना अमरतवेले बाप से मिलने के बाद एक तो अमरतवेला जरूर करना और उसके बाद अपने सारे दिन की जिन चरिया जिसमें मन बिजी रहे कोई न कोई डिल अनेक डिल बाप दादा ने सुनाई है लिकिन कोई न कोई डिल साथ साथ करती रहना बाप दादा सभी के लिए कहते है कि बीच बीच में समय निकाल करके चाहे पुराने चाहे नए सभी को एक दम्मा शरीरी बनने की डिल जरूर करना है क्योंकि आने वाले समय में सेकेंड में अशरीरी बनना बहुत ज़रूरी है तो ये डिल कोई कहे समय नहीं मिला कितना भी कोई बिजी हो पानी की प्यास लगती है तो क्या पानी नहीं पीएंगे पानी पीने के लिए उठेंगे जरूर ना जरूरी समझ के उठेंगे ना तो ये एक मिनट आशरी बनने की दिल ये प्रैक्रिस जरूर करो उस समय प्रैक्रिस नहीं कर सकेंगे बैफ समझते हैं ना कि समय आएगा तो कर लेंगे लेकिन नहीं ये जनम जनम का बोड़ी का अभ्यास उस समय शरीरी बनने नहीं देगा इसलिए अभी से कोई भी समय निकाल सारे दिन में समय प्रत समय जो भी समय निश्चित करो एक से किन में शरीरी आत्मा हूँ आत्मा स्वरुप में स्थित हो जाओ बोड़ी कांसेश अपने तरफ खींचे नहीं ये अभ्यास सभी को करना है चाहे पुराने हो चाहे नए हो क्योंकि बाप दादा ने कुछ समय से ये बाप कही है लेकिन करना जरूरी है नहीं तो स्रीमत का हाथ में हाथ दे करके नहीं चल सकेंगी आपका बाइदा है साथ चलेंगे साथ साथ राजी में आवेंगे तो ये डिल सभी को करनी है